Hey guys, welcome back to your channel. So guys, एक और बेहतरीन स्टॉक एनालिसिस की Video आज मैं आपके लेके आ चुका हूं। सो गाइस, आज हम बात करेंगे Aarti Industries के बारे में कि कंपनी करती क्या है, जो स्पेशलिटी केमिकल्स और फार्मास्यूटिकल्स का बिजनेस कंपनी करती है वो कितने ही बेहतरीन तरीके से करती आ रही है ओवर द ईयर्स, और क्या ही बेहतरीन रिटर्न इसने अपने इन्वेस्टर्स को प्रोवाइड करके दिया है। So guys, without wasting any time सीधे चलते हैं चार्ट के ऊपर। वन वीक टाइम फ्रेम पे आप लोगों के लिए मैंने चार्ट लगा रखा है, टू हंड्रेड ई एम में भी प्लॉट कर रखा है। अब गाइज, पहले आप लोग को पता है हम टेक्निकली थोड़ा बात करेंगे स्टॉक के बारे में। टेक्निकली बात करने के बाद आपको पता है हम हमेशा टेक्निकली ना लेवल्स बात करते हैं। लेवल्स में सपोर्ट रेजिस्टेंस हो गई, आपकी, अ, अक्यूमुलेशन जोन हो गया, आपका डिस्ट्रीब्यूशन जोन हो गया, आपके सप्लाई डिमांड जोन हो गए, और आपको पता है फंडामेंटली हम बैलेंस शीट का एनालिसिस तो करते ही करते हैं। So guys, one week time frame पे ही बात करूंगा। अभी मैं आप लोगों के लिए थोड़ा पेन when लगा लेता हूँ ताकि आप लोगों को लेवल्स मैं ड्रॉ करके बता पाऊँ कि क्या सपोर्ट और रेजिस्टेंस रहने वाली है, क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स रहने वाले हैं स्टॉक के, जो ऑलरेडी you know जो मेरे हमारे प्यारी जनता देख रहे हैं, जो लोग इसको ऑलरेडी होल्ड कर रहे हैं काफी टाइम से या, अ, सोच रहे हैं अक्यूमुलेट करने के लिए, क्या लेवल्स रह सकते हैं उनके लिए इन्वेस्टिंग के लिए। सो गाइस, जो स्टॉक का ऑल टाइम हाई है, मैं इसको हल्का सा नीचे कर लेता हूं पहले। सो गाइस, जो स्टॉक का ऑल टाइम हाई है वो हज़ार से हल्का सा ऊपर है, मतलब एक हज़ार पाँच, एक हज़ार दस के आसपास जो स्टॉक का है उसका ऑल टाइम हाई है। So we are not trading far from the, uh, you know, uh, all time high. So guys, जो स्टॉक है वो अप्रॉक्सीमेटली अगर मैं हाई की बात करूँ तो ये उसका ऑल टाइम हाई था करीबन एक हज़ार दस के आसपास या एक हज़ार पंद्रह के आसपास का अप्रॉक्सीमेटली इसका हाई लगा हुआ होगा इसी रेंज में। और इसमें हम गाइस एक चीज़ देख पा रहे हैं, जो क्लोजिंग प्राइस, जो सीपी था हमारा लास्ट ट्रेडिंग डे का, लास्ट ट्रेडिंग डे का जो हमारा सीपी था क्लोजिंग प्राइस, वो अप्रॉक्सीमेटली छह सौ पचपन रुपए था। ठीक है, Aarti Industries की गाइस मैं बात कर रहा हूं। अब हमें एक चीज देखनी है कि क्या लेवल्स, इंपॉर्टेंट लेवल्स रहने वाले हैं। गाइस अब ना कुछ, अ, जोन्स मैं आप लोगों के लिए बना रहा हूं। ये आपका मैंने एक जोन बनाया भी एट हंड्रेड का लेवल। अब मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ कि अगर जो हमारा प्राइस है छह सौ पचपन का, अगर वो वापस धीरे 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 ऐसे ऐसे करते करते आठ सौ तक जाता है तो कौन सा पैटर्न फॉर्म होगा। ठीक है, सो गाइस जितने कमेंट सेक्शन में आप लोग लिखोगे मैं आपको बता देता हूं। So this will be inverse cup and handle pattern. So ये जो पैटर्न फॉर्म हो रहा है ना गाइस, ये इनवर्स कप एंड हैंडल है। अग, आप मेरी अगर टेक्निकल्स की वीडियोस देखते आ रहे हो, अगर आप मेरी स्टॉक एनालिसिस की Video देखते आ रहे हो, अगर आप मेरी पोस्ट मार्केट सीरीज जो मेरा, जो हम लोग आप लोग के Stock Market ALERT चैनल पर डाल रहे हैं वो देखते आ रहे हो, तो आपको पता है कि ये जो हमारा पैटर्न फॉर्म हो रहा है, this is inverse cup and handle. और ये जो हमारी आठ सौ का जो मैं प्राइस बता रहा हूँ ना, जो सबसे पहले मैंने ड्रॉ किया आप लोगों के लिए, जो सप्लाई जोन है, जो कि आपका सप्लाई जोन है गाइस, वो क्या है आपकी, वो कुछ नहीं है, वो आपके इस टेक्निकल चार्ट पैटर्न की नेकलाइन है, वो आपके इस टेक्निकल चार्ट पैटर्न की नेकलाइन है guys. So guys I hope आपको ये छोटी सी बेसिक डिटेल Aarti Industries का जो हमारा वन वीक टाइम फ्रेम का चार्ट है वो क्लियर हो गई होगी। छह सौ पचपन पे चल रहा है, अगर आठ सौ तक गया जिस तरीके से जा रहा है इनवर्स कप एंड हैंडल, और हमें क्या करना होगा टारगेट निकालने के लिए, इसकी डेप्थ को मेजर करेंगे प्राइस रेंज का टूल लगा के, इसकी डेप्थ को, इसकी डेप्थ को ऊपर प्लॉट कर देंगे आठ सौ रुपए से, और फिर हमारा क्या निकल के आएगा वन वीक टाइम फ्रेम पे। सो गाइस होगा क्या, वन वीक टाइम फ्रेम पे हमारा टारगेट निकल के आ जाएगा, वन वीक टाइम फ्रेम पे हमारा टारगेट निकल के आ जाएगा, जो कि डेप्थ के अकॉर्डिंग हमें क्या करना है, नेक लाइन पे प्लॉट कर लेना है। अगर मैं आपको just to give you an example बताऊं, सो अप्रॉक्सीमेटली थ्री फिफ्टी पॉइंट्स, हमारा टारगेट निकल के आ रहा है, विच इज अगर मैं 800 में ऐड कर दूं 350 को, सो मेरा निकल के आ रहा है वो अप्रॉक्सीमेटली ग्यारह सौ पचास रुपए का, which is approximately 140 points more than its all time high. So guys approximately ग्यारह सौ पचास रुपए का टारगेट निकल के आ रहा है। अगर मैं aarti industries की बात करूं, छह सौ पचपन रुपए से अगर inverse cup and handle pattern, ये जो हमने बात करी है अभी, अगर ये फॉर्म होता हुआ दिख रहा है, आठ सौ तक प्राइस आता हुआ हमें दिख रहा है चार्ट पैटर्न पे, तभी हमें एक formation inverse cup and handle की अपने चार्ट पैटर्न पे दिखेगी। और तीन सौ पचास पॉइंट का आप लोगों के लिए टारगेट रहेगा आठ सौ रुपए से। आठ सौ रुपए में ऐड कर दोगे तो ग्यारह सौ पचास रुपए आपका टेक्निकल टारगेट निकल के आ रहा है। गाइस अब कुछ लेवल्स के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। अब एक काम करते हैं, जरा कुछ लेवल्स, थोड़ा चार्ट आप लोगों के लिए हल्का सा मैं रीडिस्ट्रीब्यूट कर लूं। अब कुछ लेवल्स के बारे में बात करते हैं guys. Guys one week time frame पे ही बात करेंगे हम आ, अपने लेवल्स के बारे में भी। सो गाइस पहले आप लोगों के लिए सपोर्ट, इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स के लेवल बता देता हूं। इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स। सो गाइस जो फर्स्ट और आज जो फर्स्ट और इमीडिएट सपोर्ट आपका रहने वाला है वो आपका फर्स्ट रहेगा छह सौ रुपए का। सेकंड छह सौ का लेवल ब्रेक हुआ, कैंडल सस्टेन कर रही है, शार्प सेलिंग आपको देखने को मिल रही है छह सौ के लेवल से। तो छह सौ के बाद सीधा आपको पाँच सौ बीस का लेवल देखने को मिलेगा। और थर्ड जो आपका सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा मैं बोलूंगा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहने वाला है वो आपका रहने वाला है चार सौ चालीस का लेवल। पाँच सौ बीस के बाद सीधा चार सौ चालीस, आप देख पा रहे हो इसमें अस्सी पॉइंट का गैप, और पाँच सौ बीस और चार सौ चालीस में भी अस्सी पॉइंट का गैप। तो कुछ तो खासियत है हमारे लेवल्स में। कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि क्या खासियत लग रही है। गाइस आई होप आपको सपोर्ट्स के लेवल क्लियर हो गए होंगे। पहला सपोर्ट रहने वाला है छह सौ रुपए का। सेकंड सपोर्ट अगर मैं aarti industries की बात करूं तो पाँच सौ बीस रुपए का रहने वाला है। थर्ड सपोर्ट चार सौ चालीस रुपए का रहने वाला है। गाइस aarti industries के बारे में बात करूं तो सो गाइस आई होप आपको अभी तक ये चीजें क्लियर हो गई होंगी। गाइस आपको इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के बारे में बात कर लेते हैं कि क्या क्या रेजिस्टेंस रहेंगी। जो आपकी पहली इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहने वाली है वो आपका ये वाला लेवल रहेगा विच इज अप्रोक्सीमेटली सात सौ दस रुपए। ठीक है, छह सौ पचपन में प्राइस ट्रेड हो रहा है। पहली रेजिस्टेंस रहने वाली सात सौ दस रुपए की। सेकंड रेजिस्टेंस, जो आपकी सेकंड रेजिस्टेंस रहने वाली है, अगर सात सौ का लेवल ब्रेकआउट कर रहा है आठ सौ रुपए, सीधा आठ सौ रुपए का टारगेट है। जैसे कि आप देख पा रहे हो ये है आठ सौ रुपए का प्राइस, और आप देख पा रहे हो प्राइस ने कितना ज्यादा रिएक्ट कर रखा है आठ सौ रुपए के लेवल के आसपास, कितना ज्यादा रिएक्ट कर रखा है। यहीं से आपको एक शार्प फॉल देखने को मिला था। यही मैं बोलूंगा बेसिकली नेक लाइन है हमारी आठ सौ रुपए की, इसलिए मैंने बहुत ही ज्यादा सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग, मोस्ट स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस रहने वाली है ये, क्योंकि this is our neck line. Neck line क्यों बोल रहा हूं मैं, अगर हमारा इनवर्स कप एंड हैंडल फॉर्म होता है तो इसकी जो प्रोबेबिलिटी है ट्रेड हमारी डायरेक्शन में जाने की साढ़े तीन सौ पॉइंट की डेप्थ के अकॉर्डिंग ग्यारह सौ पचास रुपए का टारगेट जरूर आ सकता है। सो गाइस जो थर्ड और सबसे इंपॉर्टेंट टारगेट इसका रहने वाला है वो करीबन नौ सौ बीस रुपए का रहेगा।
और नौ सौ बीस रुपये अगर टूटा तो आपको पता है ग्यारह सौ, एक हज़ार दस, एक हज़ार पंद्रह के आसपास इसका ऑल टाइम हाई है स्टॉक का। सो गाइज आई होप आपको कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स aarti industries में क्लियर हो गए होंगे। जो स्टॉक था ये aarti industries का, ये हम, मैंने 200 ईएमए प्लॉट कर रखा है आप लोगों ने, काफी टाइम तक 200 ईएमए के नीचे ट्रेड कर रहा था। रिसेंटली मतलब मैं बोलूंगा 2024, अ, 2023 की एंडिंग में इसने यू नो 200 ईएमए से हल्का सा ऊपर आया है, बट अभी it's still taking support on its two hundred EMA. 200 EMA इसका अप्रॉक्सीमेटली पाँच सौ साठ रुपये पे है और ये जो स्टॉक है पाँच सौ साठ रुपये पे क्या है 200 ईएमए इसका अप्रॉक्सीमेटली, वो तो प्राइस की फ्लक्चुएशंस के अकॉर्डिंग चेंज होता रहेगा। 200 EMA currently one week time frame पे बात करूँ तो छः, पाँच सौ साठ रुपये पे इसका 200 ईएमए है और क्लोजिंग प्राइस सीपी जैसे कि आपको पता है करीबन छः सौ पचपन रुपये स्टॉक का। सो गाइज आई होप आपको टेक्निकली साउंड स्टॉक जो हमने बात करी aarti industries के बारे में वो क्लियर हो गई होंगी चीज़ें। गाइज अब एक काम करते हैं, फटाफट जरा बैलेंस शीट पे लेके चलता हूँ आपको, aarti industries की बैलेंस शीट लगा देते हैं। सो गाइस जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है हमारी aarti industries की, that is approximately 23,755 crore। Stock का गाइस जो पीई है, प्राइस टू अर्निंग्स रेशियो, वो अप्रॉक्सीमेटली फिफ्टी फोर पॉइंट सेवन का है। Return on capital employed ROCE is 10.4 percentage, debt to equity 0.64 है। और गाइस बुक वैल्यू स्टॉक की 139 है। करंट प्राइस जैसे कि हमने बात करी छह सौ पचपन रुपए का चल रहा है। अब ROE return on equity 11.6 percentage का थोड़ा सा नेगेटिव इसमें एक चीज बताता हूँ, प्लेज्ड परसेंटेज कि प्रमोटर्स ने या एफ आई आईज ने, डी आई आईज ने, पब्लिक ने कुछ परसेंटेज जो प्लेज कर रखी है, मोस्टली प्रमोटर्स ने वो 2.38 परसेंटेज प्लेज कर रखी है। हाई लो आप देख पा रहे हो, फेस वैल्यू 5 है, जो डिविडेंड यील्ड है वो 0.38 परसेंटेज है। अब गाइस थोड़ा नीचे चलते हैं। सो गाइस जैसे हमने बात करी थी कि जो स्पेशलिटी केमिकल्स और फार्मास्यूटिकल्स में aarti industries डील करती है, इस कंपनी में, इस सेक्टर में जो पीयर कंपैरिजन में Pidilite is the you know market leader. Market capitalisation में decreasing order of market capitalisation में देख पा रहे हो आप aarti industries लास्ट पे आ रहा है आठवें नंबर पे। सो गाइस अगर आप थोड़ा नीचे चलें, सो गाइस क्वार्टरली रिजल्ट्स में ना अब आपको एक चीज दिखाता हूँ, अगर थोड़ा पेन में आप लोग के लिए ड्रॉ कर लेता हूँ। तो सेल्स का डेटा गाइस हम देख रहे हैं, सेल्स का डेटा हम देख रहे हैं। अब सेल्स के डेटे में ना हमें हल्का सा एक यू नो ड्रॉ डाउन देखने को मिला था, बट दिसंबर 2023 में हमें बहुत ही अच्छी रिकवरी देखने को मिली है। 1732 करोड़ की सेल आई है अगर मैं बात करूं aarti industries की, जो कि 1450 करोड़ सितंबर 2023 में, चौदह सौ चार, चौदह करोड़ जून 2023 में, 1655 करोड़, मतलब काफी टाइम से ना 1700 का लेवल क्रॉस नहीं कर पा रहा था। लास्ट इसकी 1700 से ज्यादा की सेल आई थी, वो आई थी मार्च 2022 में। So this is a very extremely positive point for Aarti industry. So guys I hope आपको ये चीजें क्लियर हो गई होंगी। अब गाइस ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो है अब थोड़ा स्टेबल होना शुरू हुआ है। दिसंबर 2022 में 289 करोड़, मार्च 2023 में 250, 252 करोड़, जून 2023 में 200 करोड़, सितंबर 2023 में 233 करोड़ और दिसंबर 2023 में 260 करोड़ का आपका ऑपरेटिंग प्रॉफिट हुआ करता था।
अब इसमें हमें गाइस एक और चीज़ दिख रही है, वो दिख रहा है हमें profit before tax. So guys profit before tax की अगर बात करूं, दिसंबर 2022 में 160 करोड़ का था, मार्च 2023 में 135 करोड़ का था, फिर 71 करोड़ का हुआ जून 2023 में, फिर सितंबर 2023 में आपका 82 करोड़ का हुआ, और आपका फिर दोबारा दिसंबर 2023 में 117 करोड़ का आपका जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है वो क्लॉक हुआ था। सो गाइस अब एक काम कर लेता हूँ, अब थोड़ा और नीचे चलते हैं। अब गाइस आपको पता है जब भी मैं स्टॉक एनालिसिस करता हूँ मेरे लिए रिजर्व्स और बोरोइंग्स का रेशियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अब गाइस इसमें ना मैं थोड़ी सी मतलब मैं बोलूँगा बैड समझ लो, क्योंकि बोरोइंग्स थोड़ी ज़्यादा है कंपनी के ऊपर जितनी होनी चाहिए। आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ। अब थोड़ा रिजर्व्स और बोरोइंग्स के ऊपर बात करते हैं। सो रिजर्व्स कंपनी के ऊपर एज ऑफ सितंबर 2023 4,848 करोड़ के, और जो बोरोइंग्स हैं वो 3,207 करोड़ की है उसके अगेंस्ट। इससे पहले मतलब बोरोइंग्स ना मैं देख पा रहा हूँ आपकी बीच में कम हुई थी, मा-, मार्च 2019 में 2401 करोड़ की बोरोइंग्स थी। उसके बाद प्री पेमेंट रीपेमेंट करी इन्होंने मार्च 2020 में, अ, मतलब 2100 करोड़ की, सीधा 300 करोड़ इन्होंने पे ऑफ कर दिया, 300 ज़्यादा ही करा। फिर दोबारा 800 करोड़ की बोरोइंग्स कंपनी के ऊपर बढ़ गई, फिर दोबारा 300 करोड़ कम किया, फिर दोबारा 100 करोड़ बढ़ गई, और अब सबसे अभी तक की सबसे हाईएस्ट मैं बोलूँगा बोरोइंग्स है कंपनी के ऊपर। सो कंपनी है approximately 3207 crore of borrowings against, against the, against the reserves of 4848 crore. So the company's, uh, borrowings are at all time high, all time high borrowings है कंपनी की। Although all time high borrowings तो है, बट जो रिजर्व्स है वो भी ऑल टाइम हाई, बट उसके कंपैरिजन में बहुत नेग्लिजिबल मैं बोलूंगा। हमेशा कोशिश ये करनी चाहिए उन स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना चाहिए अगर उनका फाइनेंसिंग का बिजनेस नहीं है, प्राइवेट सेक्टर बैंक का बिजनेस नहीं है, बैंकिंग सेक्टर में बिजनेस नहीं है, एनबीएफसी नहीं है, कि जो रिजर्व्स है ना वो जैसे अगर मान लो 100 करोड़ के रिजर्व्स है तो बोरोइंग कम से कम मतलब 10 15 20 करोड़ होनी चाहिए maximum, 10 crore 15 crore 20 crore. So these are good sustainable businesses that you can invest for long term. Borrowings बहुत ज़्यादा है कंपनी की, थोड़ा सा ये मेरे को मेजर नेगेटिव पॉइंट लगा। सो गाइस थोड़ा नीचे चलते हैं, अब थोड़ा सा नीचे चलते हैं। अब गाइस जरा शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करते हैं, जो कि आपको पता है कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है मेरी वीडियोस में। अब गाइस हम इसमें देख पा रहे हैं कि जो प्रमोटर की होल्डिंग है, promoters are decreasing their holding, 44.07% हुआ करती थी, उससे पहले भी 44.15 हुआ करती थी, उससे पहले भी 44.16, फिर 44.19, 44.21, मतलब कॉन्स्टेंटली। अब जून 2023 का जो डेटा आया था उसमें 43.65% थी, सितंबर 2023 में 43.57% थी, फिर दिसंबर 2023 में 43.54% थी प्रमोटर की होल्डिंग। अब क्या पता अब का जो डेटा आएगा हमारा मार्च का, उसमें पता चलेगा कि क्या जो होल्डिंग है प्रमोटर्स की वो बड़ी, बड़ी है या नहीं बड़ी। गाइस अगर मैं फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स की बात करूं, so foreign institutional investors are also decreasing their holdings. जून 2022 में 12.17 थी, सीधा उन्होंने एफ आई आईज ने 10.58 कर दी और दोबारा हल्की सी बढ़ाई है 10.83। गाइस अगर मैं D I Is domestic institutional investors की बात करूं, सो जो उनकी होल्डिंग है वो 14.83 हुआ करती थी जून 2023 में, फिर सितंबर 2023 में 16.14 हुई, फिर दोबारा दिसंबर 2023 में 15.82% की होल्डिंग थी। और आप देख पा रहे हो मार्च 2023 में 28.87, फिर इंक्रीज करके 29.33 जून 2023 में, फिर 29.72 परसेंटेज दोबारा इंक्रीज हुआ, फिर 29.78 परसेंटेज दोबारा इंक्रीज हुआ। सो प्रमोटर्स की होल्डिंग बार बार यू नो प्रमोटर्स की होल्डिंग डिक्रीज हो रही है, पब्लिक की होल्डिंग भी बढ़ रही है, एफ आई एस अपनी होल्डिंग बेच रहे हैं, डी आई एस थोड़ी बहुत बढ़ा रहे हैं, रिजर्व्स इतने नहीं है, बोरोइंग्स बहुत ज़्यादा है कंपनी पे, borrowings are at all time high, although revenues also at all time high, but borrowings बहुत ही ज़्यादा हैं in comparison. So guys I hope आपको एक ब्रीफ एनालिसिस Video हमारी Aarti Industries से पसंद आई होगी। जो लोग होल्ड कर रहे हैं Aarti Industries को, वो मेरे जो लेवल्स मैंने आपको बताया उनका जरूर ध्यान रखना। लेवल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, सपोर्ट और रेजिस्टेंस मैंने आपको बताया Aarti Industries के ऊपर, उन पर जरूर काम करना। अगर आप अपनी पोजीशन बिल्डअप करना भी चाह रहे हो या अगर आप ऑलरेडी अपने पोर्टफोलियो में Aarti Industries को होल्ड कर रहे हो, इन चीज़ों पर ध्यान जरूर रखना जिनके बारे में गाइस हमने आज बात करी। So guys thank you for watching all our videos, please like and subscribe to our channel. अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ गाइस इस Video को जरूर शेयर करना, उनको भी बताना Aarti Industries के बारे में, कंपनी करती है, टेक्निकली फंडामेंटली कितना साउंड स्टॉक है, बढ़िया है या नहीं है। सो साउंड से मेरा मतलब होता है कि बढ़िया। So guys we'll be back for another great video for you guys. Thank you so much guys for watching, see you.